हलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका मैधेमेटिकल पार्ट शाला में फ्रेंड्स अब हम नेक्स्ट कोश्चन पिक करते हैं let s be the family of orthogonal trajectories of the family of curves 2x square plus y square बराबर constant 4 k belongs to r and k is greater than 0 if c belongs to s and c passes through the point 1,2 तो जो हमारी family है orthogonal trajectories की उसमें से एक curve c लिया गया है और c 1,2 से pass हो रहा है तब आप से पूछा गया है कि c इन मैंसे किस point से pass होगा तो फ्रेंड्स जो ये orthogonal trajectory है ये IIT GM वालों का one of the favorite topic है यहां से हमेशा question पूछा जाता है और इस साल भी बिना किसी exception के question पूछा गया है और ये बहुत easy question था फ्रेंड्स तो सबसे पहले हम क्या करते है जो ये हमें family of curves दे रखिये इसके लिए differential equation निकालते है तो जो हमारी differential equation बनेगी उसमें जो dy by dx है उसको हम minus dx upon dy से replace कर देंगे अब देखो इसे differentiate करो तो 4x plus 2y y dash बराबर 0 2x square का with respect to x differentiation क्या होगा 4x अब y square को अगर with respect to x differentiate करना है तो आपको chain rule लगाना पड़ेगा पहले से y के respect में करो तो 2y multiplied by फिर y को x के respect में करो तो dy by dx और dy by dx को मैंने y dash लिखा है और constant का differentiation 0 लिखा है तो यहां से y dash की value आ जाएगी friends minus 4x upon 2y which is equal to minus 2x upon y ठीक है friends अब हम क्या करते हैं और्टोगोल ट्रेजेक्टरी निकालने के लिए जो हमारा y dash है इसको minus 1 upon y dash से replace करते हैं तो minus 1 upon y dash की value हो जाएगी minus 2x minus 2x upon y अब friends यहां से minus minus plus मतलब minus और minus cancel हो जाएगा और 1 upon y dash का मतलब होता है dx upon dy तो dx upon dy की value हो जाएगी 2x upon y अब friends अब हमारा variable से approval वाला method लग जाएगा तो अब ऐसे रब कर रहा हूं friends उपर से तो dx upon 2x किसके क्वल हो जाएगा dy upon y के अब आप दोनों तरफ integrate कर दो तो इसका integration हो जाएगा half ln x बराबर ln y और आप अगर यहां एक arbitrary constant एड़ कर दो ln k तो ln k प्लस half ln x बराबर ln y तो ln k प्लस ln x की पावर हाफ बराबर ln y तो अब logarithm वाला rule लगा दो तो यह हो जाएगा ln k x की पावर हाफ ln a b की वेलू क्या होती है ln a plus ln b बराबर ln y अब logarithm से logarithm आप cancel कर सकते हो तो y बराबर आजाएगा friends आपका k times x की पावर हाफ तो अगर friends आप यहां से k की वेलू निकालना चाहो तो देखो हमें एक point दिया गया है कि यह 1,2 से pass हो रहा है तो y की value 2 रखो और x की value क्या रखो 1 तो x की value आपने रख दी 1 और y की value आपने रख दी 2 तो यहां से क्या imply करेगा k बराबर 2 तो k क्यों आप 2 से replace कर दो तो y बराबर twice x की पावर हाफ यह किस option में आ रहा है देखो अगर आप x की value 2 रखते हो तो y कितना आ जाएगा यहां से य बराबर twice 2 की पावर हाफ 2 की पावर हाफ मतलब 2 root 2 तो जब x की value 2 है तो y की value 2 root 2 तो option number c correct हो जाएगा ऐसे ही आप verify कर सकते हो friends अगर y बराबर twice root x है तो a b और d आपके false options है थेंक यू friends